नमस्कार, आप देख रहे हैं the Bihar top. मैं हूं आदेशपुरी। bpsc अड़सठवीं का फॉर्म फिलअप करने का सेकेंड लास्ट, यानी कहा जाए तो कल अंतिम दिन है और आज सेकेंड लास्ट दिन है। और बता दें आपको हम कि दो सौ इक्यासी पदों के लिए ये नोटिफिकेशन जारी किया गया था। बिहार में बेरोजगारी का आलम क्या है कि आपको हम बता दें कि दो सौ इक्यासी सीट के लिए दो लाख पच्चीस हज़ार फॉर्म अभी तक, यानी कि उन्नीस तारीख के अभी हम ग्यारह बजे खबर कर रहे हैं, इस समय तक दो लाख पच्चीस हज़ार फॉर्म दो सौ इक्यासी सीटों के लिए डाले जा चुके हैं। आपको बता दें कि ये काफ़ी सीरियस कैंडिडेट हैं, कारण है सीटें कम हैं और bpsc में ने जैसा परिवर्तन किया है, जैसे उनके सिलेबस और प्रश्न पूछने का तरीकों में बदलाव आ रहा है, इससे वैसे छात्र जो कि bpsc के अलावा दूसरे चीज़ की तैयारी करते हैं, जैसे कि रेलवे हुआ, एस एस सी हुआ, उन लोगों का रुझान इस बार कम हुआ है, बावजूद इसके दो लाख पच्चीस हज़ार फॉर्म भरे गए हैं। हालांकि आपको बता दें सड़सठवीं के लिए छः लाख से अधिक फॉर्म फिलअप किए गए थे, लेकिन तीन लाख बीस हज़ार कैंडिडेट ही अपीयर हुए थे। उसमें से भी देखा जाए तो बहुत सारे मैक्सिमम ऐसे स्टूडेंट थे जो कि रेलवे हुआ, बैंकिंग हुआ, फिर से एस एस सी हुआ, इसके स्टूडेंट थे। क्योंकि पहले bpsc का ऐसा पैटर्न हुआ करता था या हुआ करता है कि पीटीए क्वेश्चन जो है वो वन लाइनर कहा जाए तो रेलवे के स्तर के होते हैं। लेकिन इस बार जिस तरह से परिवर्तन नए अध्यक्ष के आने के बाद किया जा रहा है, तो अब उम्मीद की जा रही है कि स्तरीय प्रश्न होंगे। प्रश्न के प्रारूप में भी परिवर्तन किया गया है मेंस को लेकर, जिसके कारण अब जो सिंसियर कैंडिडेट हैं वही फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, लेकिन उनकी भी तादाद देखिए दो लाख पच्चीस हज़ार है। इसके अलावा आपको हम बता दें कि जो हमारे सूत्र से जानकारी मिल रही है कि आज कल में bpsc अड़सठवीं के फॉर्म फिलअप करने में एक हफ्ते की बढ़ोतरी और कर सकता है। हालांकि आप इसके भरोसे ना रहें, जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन ना आए आप अपना समय से फॉर्म फिलअप करें। लेकिन हमारे सूत्र बता रहे हैं कि आज या कल में एक नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा जिसमें एक हफ्ता और फॉर्म फिलअप करने का समय बढ़ाया जाएगा। ये नोटिफिकेशन जो है अड़सठवीं मेंस में स्केलिंग व्यवस्था को लेकर जानकारी से संबंधित होगी और पीटी परीक्षा में ही सारी जानकारी देना होता है, तो नोटिफिकेशन में कुछ संशोधन करके उस पैरा को जोड़ा जाएगा और एक हफ्ते का और समय दिया जा सकता है छात्रों को अड़सठवीं का फॉर्म फिलअप करने के लिए। दो दिन बचा हुआ है, उम्मीद है कि इसमें तीन लाख से अधिक फॉर्म जाएगा, तीन लाख से अधिक जाएगा ही जाएगा। एक हफ्ता का समय दिया जाएगा तो भी इस महत्वपूर्ण वजह बनता है कि तीन लाख से प्लस जो है इसमें फॉर्म हो। इसके अलावा बता दें आपको हम कि अड़सठवीं के मेंस में स्केलिंग होगा, निगेटिव मार्किंग को इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। एक सौ पचास के एक सौ पचास प्रश्न जो हैं वो निगेटिव मार्किंग के दायरे में आएंगे, यानी सही होने पर एक अंक और गलत होने पर एक चौथाई अंक आपके काट लिए जाएंगे। लेकिन साथ साथ ई ऑप्शन भी रखने का विचार पहले की तरह बना हुआ है, ई ऑप्शन हटाने की बात नहीं हो रही है। और इसको लेकर छात्रों का बहुत ज़्यादा विरोध है कि ई ऑप्शन आप हटाएं, निगेटिव रखें, लेकिन आयोग के लिए बड़ा ही ई ऑप्शन लाभकारी होता है, उनकी रक्षा करता है। इसलिए जो सूचनाएं हमें मिल रही है उसके मुताबिक ई ऑप्शन को हटाने पर कोई विचार नहीं किया जा रहा है, यानी बिना ई ऑप्शन हटे हुए निगेटिव मार्किंग जो है इंट्रोड्यूस होगा। इन सब के साथ आपको बता दें कि बारह फरवरी को ही पीटी होना है। भले मेंस के फॉर्म फिलअप करने में समय दिया जाए, लेकिन पीटी बारह फरवरी को ही लिया जाएगा। दो सौ इक्यासी सीटों के लिए ये नोटिफिकेशन आया है, लेकिन आपको हम बता दें संभावनाएं हैं कि इसमें सीटों में बढ़ोतरी होगी, क्योंकि आयोग जो है वो अपने कैलेंडर के हिसाब से नोटिफिकेशन निकाल दिया, लेकिन ऐसी बातें निकल के आई कि फॉर्म भरने तक या परीक्षा होने तक जो भी रिक्तियों की सूची आएगी उसे अड़सठवीं में ऐड करते जाया जाएगा। तो देखिए कितना आता है और कितना ये पहुंचता है आंकड़ा अड़सठवीं पीटी में सीटों का। लेकिन आपको बता दें कि बड़ा ही टफ कंपटीशन होने वाला है। मात्र अभी देखें तो दो सौ इक्यासी सीट है और आज उन्नीस तारीख को ग्यारह बजे तक सवा दो लाख दो लाख चौबीस हज़ार आठ सौ के आसपास फॉर्म फिलअप किए गए हैं, जिसमें आप देख सकते हैं कि जो निगेटिव मार्किंग जो पचास क्वेश्चनों के लिए जो स्पेशल स्टार मार्क करके है, जिसके लिए ज़्यादा अंक मिलेंगे और गलत होने पर भी ज़्यादा अंक कटेंगे, उस पर उसको लेकर जो फीडबैक जो है उसमें दिया गया है कि अड़तीस हज़ार पाँच सौ बीस छात्र ऐसा चाहते हैं कि पचास क्वेश्चन को निगेटिव किया जाए, अगर सही होता है तो ज़्यादा अंक दिया जाए और गलत होता है तो ज़्यादा अंक काटा भी जाए। वही दूसरा जो ऑप्शन है पचास क्वेश्चन को निगेटिव किया जाए, सही होने पर एक अंक दिया जाए और गलत होने पर एक बटा चार अंक काटा जाए। इसको लेकर सबसे कम बाईस हज़ार इकहत्तर कैंडिडेट ने अपना राय व्यक्त किया है कि ऐसी व्यवस्था लागू होनी चाहिए। सबसे ज़्यादा जो है वो एक लाख चौंसठ हज़ार दो सौ तेरह अभी तक कैंडिडेट ने दिया है कि डेढ़ सौ के डेढ़ सौ प्रश्न को निगेटिव के दायरे में लाया जाए, सही होने पर एक नंबर और गलत होने पर एक चौथाई अंक काटा जाए। तो आपको बता दें कि अड़सठवीं से संबंधित महत्वपूर्ण खबर थी और बिहार में कंपटीशन का लेवल जो है वो कितना बढ़ते जा रहा है आप ये जान लें। जितने भी कैंडिडेट परीक्षा दे रहे हैं कि अभी इस अड़सठवीं में जितने भी कैंडिडेट फॉर्म फिलअप कर रहे हैं ये सारे सीरियस कैंडिडेट हैं जो कि bpsc में के लिए जो है सीरियसली तैयारी करते हैं। तो आने वाला समय जो है वो काफ़ी टफ होने वाला है। bpsc लगातार अपने पैटर्न में, अपने क्वेश्चन प्रारूप में परिवर्तन करते जा रहा है। bpsc ने अपने एक्सपर्ट टीम को पहले के बदल दिए हैं और स्तरीय क्वेश्चनों की बात की जा रही है, ऐसे क्वेश्चनों की बात की जा रही है जिसे देखकर लगे कि हाँ पीसीएस के प्रश्न हैं और ये पीटी से ही इंट्रोड्यूस हो सकते हैं। यानी कि अड़सठवीं पीटी बारह फरवरी को जो होगा उसके प्रश्नों का स्टैंडर्ड जो है अभी तक के bpsc से अलग हो सकता है।
तो छात्र इस बात को ध्यान में रखते हुए अपनी तैयारी को पूर्ण करें। और एक बात और जान ले कि bpsc ने साफ क्लियर कर दिया है, जो हमारे सूत्र बता रहे हैं कि हमें रट्टेबाजों की ज़रूरत नहीं है, हमें तोते की ज़रूरत नहीं है जो कि रट के आते हैं और दे देते हैं एग्जाम। और जो वनडे प्लेयर हैं, हम उन आ, उन जो कि रेलवे या एस एस सी पर ज़्यादा फोकस्ड करते हैं, उन उनके दायरे से ऊपर का प्रश्न पूछने का bpsc का प्रयास इस बार रहेगा। और मेंस में आप देख ही रहे हैं कैसे प्रारूप को बदला गया है, कैसे जो एक्सपर्ट हैं उनको क्वेश्चन सेट करने के लिए अलग, आंसर आंसर देने के लिए अलग और चेक करने के लिए अलग, यानी कि सारे चीज़ में परिवर्तन कर दिया गया है। तो मेंस का भी स्टैंडर्ड काफ़ी हाई होने वाला है और इसका जो झांकी है वो उनतीस दिसंबर को ही पता चल जाएगा जब मेंस का एग्जाम होगा, क्योंकि bpsc लगातार परिवर्तन करते जा रहा है और लगातार उस पर दबाव था कि आप स्तरीय स्टैंडर्ड क्वेश्चन को रखें, विवाद रहित क्वेश्चन को रखें। तो कमर कस लें और जो भी अड़सठवीं के कैंडिडेट हैं बारह फरवरी को टारगेट करें कि आपका एग्जाम है और एग्जाम जो है अभी तक का सबसे टफ एग्जाम हो सकता है आपके लिए, तो उसके लेकर भी आप अपनी रणनीति को बनाएं। और आपको एक बार फिर बता दें कि हो सकता है कि आज कल में bpsc अड़सठवीं के फॉर्म भरने का तिथि एक हफ्ता के लिए और एक्सटेंड किया जाए, लेकिन अगर आपको फॉर्म भरना है तो आज कल में आप भर लें। जब तक नोटिफिकेशन ना आए तब तक इस पर विश्वास नहीं किया जा सकता है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें, हमारे चैनल Thebihartop को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यहीं पर आपको सबसे पहले और सबसे सटीक जानकारी मिलती थी और मिलती रहेगी। बहुत बहुत धन्यवाद।